नमस्कार प्रिय विध्यार्थियों, मैं डॉक्टर शालीनी मूल्चन्दानी विभागा द्यक्ष एवं सहा आचार्य हिंदी विभाग राच्किय डुंगर महाविध्याले पिकानेर आज हम M.A. उत्राट की तृतिय प्रश्णुपत्र भाषविज्यान के अंतरगत हिंदी की पारिभाशिक शब्दावली पर चर्चा करेगी पारिभाशिक शब्दावली का तातपरिय पारिभाशिक शब्दावली अंग्रेजिक के टेकनिकल टर्मिनलोजी का हिंदी अनुवाद है हिंदी का ये टेकनिकल शब्द ग्रीक भाशा के टेकनिक कोई से व्यूदपन है जिसका अर्थ है कला विश्यक कोश के अनुसार टेकनिकल का अर्थ है विशिष्ट कला विज्ञान तथा शिल्प विश्यक पारिभाशिक शब्द का तात्परिय है ज्ञान विज्ञान के विशेश शेत्र में विशिष्ट तथा निश्चित रूप में प्रयोक्त होने वाले शब्द प्रयोजन मुलक हिंदी की दृष्टी से शब्द तीन प्रकार के होते हैं सामान्य, अर्ध पारिभाशिक तथा पारिभाशिक हमारे दैनिक जीवन या सामान्य व्यवार में प्रयुक्त होने वाले शब्द सामान्य शब्द हैं जैसे लकडी, घोड़ा और गाड़ी आदी कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो सामान्य और पारिभाशिक दोनों रूपों में प्रयुक्त होते हैं वे अर्ध पारिभाशिक शब्द हैं जैसे रस अर्थ आदी परिभाशिक शब्द वैसे शब्द हैं जिनका किसी विशेश अत्वा शेत्र के लिए अर्थ निश्चित कर दिया गया है जैसे मानवी की प्रशाशन आदी परिभाशा परिभाशिक शब्दावली विशेशग्यों तथा तकनीशियनों के उनके अपने विशिष्ट विचारों को लिबिबद करने है तू ग्रहन अनुकुलन और निर्वान द्वारा तयार किये जाने वाले प्रतिक मात्र हैं रंडम हाउस विज्ञान अत्वा कला जैसे विशिष्ट विशेओं की तकनीकी अभिव्यक्ती है तू किसी निश्चित अत्वा विशिष्ट अर्थ में प्रयुक्त डॉक्टर रगुवीर पारिभाशिक शब्द उसको कहते हैं जिसकी परिभाशा की गई हो पारिभाशिक शब्द का अर्थ है जिसकी सीमाएं बांध दी गई हो जिन शब्दों की सीमा बांध दी जाती है वे पारिभाशिक शब्द हो जाते हैं और जिनकी सीमा नहीं बांधी जाती है वे साधरन शब्द होते हैं डॉक्टर भोलानात्तिवारी का कहना है कि पारिभाशिक शब्द ऐसे शब्दों को कहते हैं जो रसायन, भूतिकी, दर्शन, राजनिती, आधी विभिन विज्ञानों या शास्त्रों के शब्द होते हैं तथा जो अपने अपने शेत्र में विशिष्ट अर्थ में सुनिश् रूप से परिभाशित होने के कारण ही ये शब्द परिभाशिक शब्द कहे जाते हैं विशेष्टाएं परिभाशित और व्याख्या सापेक्ष परिभाशिक शब्दों को व्याख्या सापेक्ष और परिभाशित होना चाहिए यही विशेष्टा उसे सामान्य भाशा से अलग करती है उधारन के लिए रस कहने से साहित्य में सामान्य फल आदी के रस का बोध नहीं होता बलकि रस जो आनंद का वाचक है उसका बोध होता है विशिष्ट अवधारना अत्वा संकल्पना से संबधता पारिभाशिक शब्द एक विशिष्ट संकल्पना को भी धारन क अर्थ शास्त्र का अर्थ शब्द एक विशिष्ट संकल्पना को धारन करता है नियतार्थता वे अपवर्जिता पारिभाशिक शब्द के अर्थ निश्चित होने से उसके शेश अर्थ अपवर्जित हो जाते हैं गती कहने से भोतिक विज्ञान में गती के सामान्य अर्थ चाल का अपवर्जन हो जाता है, तथा उसका एक नियत अर्थ प्राप्त होता है। एकार्थ बोदत्ता, पारिभाशिक शब्द एकार्थक होते हैं, उनसे कोई दूसरा अर्थ प्राप्त नहीं होता। जिस अर्थ के लिए निश्चित किया गया है वही अर्थ प्राप्त होगा जैसे भोतिक विज्ञान में कहीं भी चाल का मतलब एक ही होगा यह वेक से अलग ही होगा असामान्यता असामान्यता का मतलब है सामान्य शब्दों में विलक्षन जब कोई शब्द पारिभाशिक बन जाता है तब वह बोलचाल के शब्दों से भिन्न हो जाता है विस्तापन के जन सामान्य में नहित अर्थ से भोत एक विज्ञान का विस्तापन अलग अर्थ देने लगता है जिसका मतलब होता है दिशा सहित दूरी अपरियाप्तता पारिभाशिक शब्दों का कोई परियावाची नहीं होता वह एक ही होता है जो एक अर्थ में प्रयुक्त होता है भोतिक विज्ञान के चाल शब्द अत्वा साहिते शास्तर की तरस्ट शब्द का कोई परियावाची नहीं है जनन शक्ति अत्वा उर्वर्ता पारिभाशिक शब्दों से उर्वर्ता या जनन शक्ति का होना आवशक है इसमें एक ही शब्द से अनेक शब्दों का निर्मान संभव होता है जैसे एक अंतर शब्द से रूपांतरण, लिप्यांतरण, अंतरण आधी अनेक शब्द निर्मित हो सकते हैं विभिन शेत्रों और विश्यों के अनुसार अर्थ की भिनता एक ही शब्द अलग-अलग विश्यों के लिए पारिभाशिक शब्द के रूप में अलग-अलग अर्थ देता है कल्चर का जो अर्थ समाज विज्ञान में है वही क्रिशी विज्ञान में नहीं है कृत्रिम रूप से निर्मान पारिभाशिक शब्दावली सामन्य प्रक्रिया के स्थान पर कृत्रिम रूप से निर्मित होती है पारिभाशिक शब्दावली का महत्व विशिष्ट अभिव्यक्तियां तथा संप्रेशन हेतु अनिवार्य है स्वोक्ष्म और बौदिक चिंतन के लिए भी पारिभाशिक शब्दावली अनिवार्य है वैज्ञानिक और तक्निकी विक्यास के लिए भी इसकी अनिवार्यता है पारिभाशिक शब्दावली भाशा की सम्रदी का सूचक है उच्च शिक्षा या अध्यन अध्यापन के लिए भी आवशक है विवित शेत्रों में ज्ञान के विकास हेतू एवम नवीन शोदों एवम प्रियोगों से लाभानवित होने के लिए भी तथा राजभाशा अत्वा कारेले के भाशा बनाने के लिए एवं राष्ट्रे स्वाबिमान वे गरिमा हेतु पारिभाशिक शब्दावली का हुना आवशक है पारिभाशिक शब्दावली के निर्धारन की पद्धतिया ग्रहन विदेशी भाषाओं के पारिभाशिक शब्दावली का जूंकातियों ग्रहन जैसे रेडियो, स्टेशन, कम्प्यूटर, दीन आदी अंतर राश्ट्रियतावादी विद्वान इसी प्रकार पारिभाशिक शब्दावली का निर्धारन करना चाहते हैं दूसरा है अनुकूलन विदेशी शब्दावली को अपनी भाशा की प्रकरति के अदुरूप परिवर्तित कर अपनी भाशा में सम्मिलित करना यह दो प्रकार का होता है धुन्या नुकूलन जैसे एकेडमी के लिए अकादमी और शब्दा लुकूलन जैसे डिजिट प्लाइजेशन के लिए बिजिट अली करन पारिभाशिक शब्दावली के निर्धारन की तीसरी पद्धती है संचयन इसके इंतरवत भारतिय भाशाओं और बोलियों से शब्दों का चैन और प्रियोग आता है जैसे अनू, पर्बाणू, आदी पारिभाशिक शब्दावली के निर्धारन की चोथी पद्धती है निर्मान राष्ट्रियतावादी विद्वान विशेशकर डॉक्टर रगुवीर संस्कृत की धातों में उपसर्ग प्रत्य आदी के सैयोग तथा सामासिक पद्धती से पारिभाशिक शब्दों के निर्मान के पक्षदर है जैसे अधी प्लस सूचना, अधी सूचना, लिपी प्लस का लिपिक आदी पारिभाशिक शब्दावली के निर्मान के सिद्धान्त डॉक्टर रग्युईर ने पारिभाशिक शब्दावली के निर्मान के तेरा सिद्धान्त दिये हैं वैज्ञानिक एवं तक्निकी शब्दावली आयोग ने भी कुछ सिद्धान्त दिये हैं जिसका प्रशाष्चनिक शब्दावली पुस्तत में उलेक है। पुस्तत का चित्र आपके दर्शनात प्रस्तुत है। पारिभाशिक शब्दावली के निर्मान की प्रक्रिया। उपर्युक्त सिध्धन्त के आधार पर पारिभाशिक शब्दावली निर्मान की पांच प्रक्रिया हैं. पहली उपसर्व और प्रत्य द्वारा, जैसे अनू प्लस बंद, अनूबद, इसमें अनू उपसर्व लगाया है. इसी तरह से भौतिक प्लस ए, भौतिक, इसमें ए प्रत्य लगाये गया है। जैसे गांधिवाद। धन्यवाद मित्रू मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भुखले।